Hello Friends, Welcome back to Crazytronics इस वीडियो में हम Ultrasonic Sensor के बारे में देखेंगे Ultrasonic Sensor किस तरह से काम करता है इसके बारे में हम इस वीडियो में डीटेल में देखेंगे तो चलिए दोस्तों बिनादेरी कि यह शुरू करते है सबसे पहले हम देखते हैं कि Ultrasonic Sensor क्या होता है Friends, Ultrasonic Sensor Distance Measurement के लिए यूज किया जाता है और ये Sensor Ultrasonic Sound पे वर्क करता है Normal Human 20Hz से लेकर 20KHz तक की Frequency के साउंड को सुन सकते है लेकिन जो Ultrasonic रहता है उसकी Frequency 20KHz से जादा रहती है इसी वज़े से हम Ultrasonic Sensor से निकलने वाले साउंड को नहीं सुन सकते Ultrasonic Sensor का वर्किंग समझने से पहले हमें इसका Construction देखना पड़ेंगा इसमें दो Physio Electric Transducers लगे रहते हैं जिसमें से एक रहता है Transmitter जो की Ultrasonic Pulses को Transmit करता है और दुसरा रहता है Receiver जो की Ultrasonic Pulses को Receive करता है और इस Sensor में 4 Pin लगे रहती है पहली पिन रहती है VCC जिसमें 5 Volt का Supply दिया जाता है Second Pin रहती है Trigger Pin जिसके Input में 10 Microseकेंड की Pulse दी जाती है और इसके बाद में Third Pin रहती है Eco Pin जिससे Output लिया जाता है और इसके बाद में Fourth Pin रहती है Ground Pin तो Friends ये हो गया इसका Construction अब हम इसका Working समझने की कोशिश करेंगे तो Ultrasonic Sensor में 5 Volt का Supply देने के बाद में इसकी Trigger Pin पर 10 Microseकेंड तक High Pulse दी जाती है जिसके वज़े से Ultrasonic Sensor का जो Transmitter है वो 8 Sonic Pulse जनरेट करता है और जैसे ही 8 Sonic Pulse जनरेट करता है वैसे ही Ultrasonic Sensor की Eco Pin से High Output मिलना शुरू हो जाता है और Eco Pin से High Output तब तक मिलता है जब तक की ये Sonic Pulse अबजेक्ट से टकरा कर Receiver पर नहीं आ जाती और अब जैसे ही Ultrasonic Sensor का Receiver इन 8 Sonic Pulse को Receive करता है वैसे ही Eco Pin से High Output मिलना बंद हो जाता है और ये जो टाइम है जितने देर तक Eco Pin High रहती है इसे Pulse In Function का यूज करके Calculate किया जाता है और अगर मैं यहाँ पे Ultrasonic Sensor और Object की बीच का Distance Calculate करना चाहूँ तो उसका Formula हैगा Speed of Sound multiplied by Time divided by 2 जैसा कि हमें पता है Sound की Speed रहती है 343 मीटर पर सेकेंड लेकिन हमें यहाँ पर Distance को सेंटीमीटर में Calculate करना है और हमें यहाँ पर जो टाइम मिला है ये टाइम माइक्रो सेकेंड बे है इसलिए मैं यहाँ पर Sound की Speed को सेंटीमीटर पर माइक्रो सेकेंड में कनवर्ट कर दूँगा तो इस तरह से मुझे Speed of Sound की Value मिलेंगी और फिर Object से Reflect होकर Receiver तक आने में लगा हुआ टाइम है Example के लिए मान लिजिए मैंने Sensor से कुछ Distance पर कोई Object रखा हूँ और Ultrasonic Sensor के Transmitter से Ultrasonic Pulse इस Object से टकरा कर Ultrasonic Sensor के Receiver पर आती है जिसकी वज़े से Eco Pin 500 Microseकेंड तक High रहती है तो इस तरह से Pulse In Function इस 500 Microseकेंड को Return करेगा और इस Value को Formula में रखने के बाद में मुझे Distance की Value मिलेंगी 8.575 I hope कि आप इस Formula को समझ गए होंगे और Next वीडियो में हम इसी Formula का Use करके Arduino के साथ में Ultrasonic Sensor को Interface करेंगे और Ultrasonic Sensor से Distance Measure करेंगे Friends ये हो गया Ultrasonic Sensor का Working अब मैं आपको कुछ ऐसे Points बता रहा हूँ जिसे आपको याद रखना पड़ेंगा पहली बात ये कि Ultrasonic Sensor HCSR04 की Range रहती है 2 cm से 4 मीटर तक इसका मतलब कि आप इस Sensor से 4 मीटर से जादा के दूरी पर रखे हुए Object के Distance को Calculate नहीं कर सकते और सेकेंड बात ये कि Sound की Speed रहती है 3.43 मीटर पर सेकेंड 20 डिगरी Celsius टेंपरेचर पर और जब टेंपरेचर कम जादा होता है तब Sound की Speed पर भी Effect पड़ता है इसलिए इस Sensor का Use उस जगा नहीं किया जा सकता जहां पर टेंपरेचर Rapidly कम जादा होता है तो Friends ये कुछ Ultrasonic Sensor के Points है जो की आपको याद रखना है Friends I hope की आपको Ultrasonic Sensor का Working आसानी से समझ में आ गया होगा और अगर आपको अभी भी कोई doubt है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों दक इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आप Arduino के basics और इसकी programming सीखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को दबा दीजिए वीडियो को आखरी तक देखने के लिए Thank you so much